नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। साथ ही दीपावली की बहुत ढेर सारी शुभकामनाएँ आप लोगों को भी और आपके परिवार के सदस्यों को भी। आज अंधकार पर प्रकाश की विजय का पर्व है, इसलिए हम सबको भी भारत में बढ़ रहे भ्रष्टाचार रूपी अंधकार को मिटाने का प्रयास अवश्य करेंगे, जिसमें हम लोग RTI के माध्यम से यदि किसी लोक सेवक का, लोक सूचना पदाधिकारी, PIO, जन सूचना पदाधिकारी के भ्रष्टाचार का खुलासा हुआ है या अन्य कारण से किसी भी तरह किसी लोक सेवक के द्वारा पद का दुरुपयोग कर पक्षपात करते हुए किसी को प्रताड़ित किया जाता है या किसी के खिलाफ भ्रष्टाचार का साक्ष्य पर्याप्त है, तो उन लोगों के खिलाफ अवश्य lokayukta के समक्ष भी शिकायतवाद दायर कर सकते हैं। मैंने यहाँ गृह विभाग के कुछ पुलिस पदाधिकारियों का शिकायत पक्षपात करते हुए पद का दुरुपयोग करने के संबंध में किया था lokayukta के समक्ष। आप लोग भी इस तरह परिवाद दायर कर अपना पक्ष रख सुनवाई कर सकते हैं या अधिवक्ता के माध्यम से भी अनुसूची को में अपना आवेदन देकर अपना पक्ष रख सकते हैं। देखें, यह अनुसूची को है। lokayukta बिहार पटना के समक्ष मैंने परिवाद दायर किया था। विषय था पक्षपात करते हुए पद का दुरुपयोग कर मुझ दिव्यांग को प्रताड़ित किए जाने के संबंध में। मैंने कई पुलिस पदाधिकारी का RTI के माध्यम से लोक शिकायत या अन्य और भी तरीके से भ्रष्टाचार का खुलासा किया था। उसी में मुझे पुलिस पदाधिकारी द्वारा बहुत अधिक प्रताड़ित किया जा रहा है, इसलिए मैंने lokayukta के समक्ष भी यह शिकायतवाद दायर किया है। देख ले, यह मेरा नाम पूरा पता है, मैं खुद परिवादी हूँ। बनाम में तीन पुलिस पदाधिकारी के खिलाफ मैंने शिकायतवाद दायर किया था। दिलीप कुमार अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी, नवगछिया जिला भागलपुर, पिन कोड इतना। अनिल कुमार रविदास सीनियर अवर निरीक्षक भवानीपुर, ओपी नारायणपुर बीहपुर नवगछिया भागलपुर, नीरज कुमार भवानीपुर थाना अध्यक्ष नारायणपुर बीहपुर नवगछिया जिला भागलपुर। इन तीनों पुलिस पदाधिकारी के खिलाफ मैंने lokayukta के समक्ष परिवाद दायर किया है। ये सभी लोक सेवक हैं। आप कैसे परिवाद करेंगे इस संबंध में ही मैंने जानकारी आप लोगों को देने का प्रयास कर रहा हूँ। जो भी लोक सेवक हैं जिनके विरुद्ध आप परिवाद दर्ज करेंगे उनका नाम, पता, पिन कोड सहित अवश्य लिखेंगे। और जैसे जिस भी पदाधिकारी के खिलाफ जो भी साक्ष्य हो उस आधार पे आप यहाँ अनुसूची क में उनका नाम पता लिखते हुए उन पर जो भी पॉइंट टू पॉइंट शिकायतवाद दायर करने का प्रयास किया है, उन्हें साफ से स्पष्ट अक्षरों में टाइप करवा लेंगे। इस तरह आप लोग देखें, मैंने एक पुलिस पदाधिकारी के खिलाफ इन इन बिंदुओं पर शिकायतवाद दायर किया है। सभी पेज स्वअभिप्रमाणित होनी चाहिए, सभी पेज पे आपका हस्ताक्षर होना चाहिए। आप लोग ध्यानपूर्वक देखें, मैंने एक के बाद दूसरे में बिंदु में यह अनिल कुमार रविदास हैं जिनके खिलाफ मैंने कुछ बिंदुओं पर शिकायत किया था। तीसरा है नीरज कुमार। इस तरह करके आप लोग भी अलग-अलग लोक सेवक के पॉइंट टू पॉइंट अपना शिकायतवाद दायर करेंगे स्पष्ट और साक्ष्य के साथ। इस प्रकार करके आप lokayukta के समक्ष अनुसूची को में शिकायतवाद दायर कर सकते हैं। अपना हस्ताक्षर, दिनांक, मोबाइल नंबर, ईमेल नंबर भी डाल सकते हैं। यह अनुसूची ख है। इस प्रकार करके आप जिन दस्तावेजों की सूची देंगे और उसमें जो भी आपको अभियुक्ति के रूप में कहना हो, इस प्रकार सूची भी लिख के बना लेंगे, इसे भी टाइप करवा लेंगे। एक शपथ पत्र लगता है, शपथ पत्र भी अवश्य देंगे। आप जो भी साक्ष्य हो इसके साथ लगा देंगे। मैंने 35 पेज का यह साक्ष्य के रूप में सारे डॉक्यूमेंट्स को दिया था। इस प्रकार करके आप सारे कागजातों को संलग्न कर 5 प्रति बना लेंगे और lokayukta के समक्ष शिकायतवाद दायर करें और एक प्रति अपने जानकारी के लिए सुरक्षित रखें। और इस प्रकार किसी भी पुलिस पदाधिकारी का भी शिकायत आप lokayukta के समक्ष कर सकते हैं या किसी भी अन्य लोक सेवक, लोक सूचना पदाधिकारी, जन सूचना पदाधिकारी या किसी भी पदाधिकारी द्वारा भ्रष्टाचार किया जाता है तो उसकी शिकायत आप lokayukta के समक्ष आसानी से कर अपना पक्ष अवश्य रख सकते हैं, जिससे भ्रष्टाचार में कमी आए तथा हम आम जनता को भी भ्रष्टाचार से मुक्ति मिले, जिससे हमारे देश की आर्थिक स्थिति भी मजबूत हो सके और हमारा देश भ्रष्टाचार से मुक्त हो सके। इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैंने अगेंस्ट करप्शन के नाम से ही इस चैनल का शुरुआत किया था और यह लगातार rti, lokayukta, लोक शिकायत, निगरानी विभाग, मानवाधिकार आयोग से संबंधित मैंने वीडियो बनाकर आप लोगों को जानकारी देता आ रहा हूं। इसलिए अवश्य इस चैनल को सब्सक्राइब कर सपोर्ट करें, लाइक करें तथा शेयर करें, जिससे एक दूसरे को जानकारी आसानी से हो सके। जय हिंद।